शकुन शास्त्र में छिपकली के गिरने के शुभशुभ संकेतों के बारे में कुछ मान्यताएं होती हैं, जिनका व्याख्यान किया जाता है। यह मान्यताएं विभिन्न संस्कृतियों और लोकाचारों से जुड़ी होती हैं और उनका अपना महत्व होता है। हालां की इन संकेतों की प्रमानित वैज्यानिक आधार नहीं है और इन्हें मात्र एक पारमपरिक धार्णा के रूप में माना जाना चाहिए। यहां हम आपको कुछ आमशुभशुभ संकेत बता रहे हैं जो छिपकली के अलग-अलग अंगों पर गिरने से जुड़े हैं। दीवारों, दर्वाजों और खेडकियों पर छिपकली का दिखना आम बात है। छिपकली से बहुत लोगों को डर भी लगता है। कुछ छिपकलियां जहरीली भी होती हैं, इसलिए अगर ये शरीर के किसी अंग पर गिर जाएं तो तुरंत नहाने की सलाह दी जाती है। शकुन शास्त्र के अनुसार छिपकली का गिरना कुछ शुभशुभ संकेत भी देती हैं। आईए जानते हैं कि छिपकली के गिरने का क्या मतलब होता है। शकुन शास्त्र के अनुसार छिपकली के माथे पर गिरने को धनलाब और सम्मान प्राप्ती के शुभ संकेत के रूप में माना जाता है। यदि छिपकली का माथे पर गिरना देखा जाता है तो इसे धनलाब और सम्मान की संभावना के संकेत के रूप में लिया जा सकता छिपकली का माथे पर गिरना धनलाब का संकेत माना जाता है धन को छिपकली संबोधित करती है और उसे अदान करती है कि उस व्यक्ति को आर्थिक सफलता और संपत्ती की प्राप्ती में समर्पित होना चाहिए माथे पर छिपकली का गिरना इसलिए धनलाब के संकेत के रूप में माना जाता है क्योंकि माथा संकेत देता है कि यहां आर्थिक विचार, प्रबंधन और सफलता के संबंधित क्षेत्रों में उच्छतम स्तर पर संचालित होगा इस प्रकार यहां माना जाता है कि व्यक्ति को आर्थिक सफलता, धन संबंधी संकटों के उत्तार में समर्पित होना चाहिए शकुन शास्त्र के अनुसार, छिपकली का नात पर गिरना एक शुब संकेट माना जाता है और इसका अर्थ होता है कि आपका भाग्य जल्द ही खुलने वाला है यह संकेट आपको आने वाले समय में सौभाग्य, सफलता और खुशाली की प्राप्ती की संभावना दर्शाता है इस तरह कि घटना आपके जीवन में सकारात्मक परिवर्तन और उन्नती का संकेट हो सकता है बाएंगाल पर छिपकली का गिरना इसके बारे में दूसरा संकेट है यह संकेट देता है कि आपको आपके पुराने मित्र से मुलाकात हो सकती है इसका मतलब है कि आपको उन से मिलने या उनके साथ समय बिताने का एक अफसर प्राप्त हो सकता है यह एक स्वाभाविक समाजिक या व्यक्तिगत मुलाकात हो सकती है, जिससे आपके रिष्टे मजबूत हो सकते हैं और आपको आपके पुराने दोस्तों के साथ संबंध बनाए रखने का अफसर मिल सकता है वहीं दाएं गाल पर छिपकली का गिरना व्यक्ति की उम्र में एक और संकेत माना जाता है यह मान्यता है कि छिपकली का दाएं गाल पर गिरना व्यक्ति की उम्र में बढ़ावा करता है यह एक पुरानी धार्णा है कि छिपकली का दाहिना गाल पर गिरना व्यक्ति को दीरगायू और स्वस्थ्य जीवन का संकेत देता है इसका मतलब है कि व्यक्ति की उम्र में एक व्रिध्धी हो सकती है और वे एक लंबे जीवन का आनंद उठा सकते हैं शकुन शास्त्र के मानदंडों के अनुसार शिपकली का गरगन पर गिरना व्यक्ति के मान संमान में व्रिध्धी का संकेत होता है इसका मतलब है कि आपकी स्थानिक प्रतिष्था और संमान में सुधार हो सकता है और लोग आपकी महत्वाकांख्षा को पहचान सकते हैं यह एक सकारात्मक संकेट माना जाता है, जो व्यक्ति को समाज में अधिक प्रभावशाली बनाने की संकेट देता है. शिपकली का दाहिना कंधा पर गिर्ना विजय के संकेट के रूप में विचारा जाता है. इसका अर्थ है कि आप किसी मामले में सफलता प्राप्थ करेंगे और अपने लक्षियों को प्राप्थ करेंगे. यह एक प्रशन सनिय संकेट है जो व्यक्ति को सकारात्मक रूप से प्रभावी और प्रक्तिशी बनाने की संकेट देता है. वहीं छिपकली का बाया कंधा पर गिरना नए शत्रों के बनने का संकेट हो सकता है. इसका अर्थ है कि आपको नए दुश्मनों का सामना करना पड़ सकता है और व्यक्ति को सतर्क रहने की आवश्यक्ता हो सकती है. छिपकली के दाहिने हाथ पर गिरने का मतलब धन लाब होने का हो सकता है. यह शकुन शास्त्र के मानदंडों के अनुसार व्यक्ति को आर्थिक सुख और वृद्धी के अफसर मिलने का संकेट देता है. यह संकेत आपको यह बता सकता है कि आपको आने वाले समय में आर्थिक प्रक्ति और आर्थिक सुख की प्राप्ति हो सकती है जबकी चिपकली के बाएं हात पर गिरने का मतलब संपति की हानी होने का हो सकता है यह शकुन शास्त्र के मानदंडों के अनुसार व्यक्ति को वित्तिय हानी और अर्थिक शती के संकेत कर सकता है यह आपको यह बता सकता है कि आपको आर्थिक मामलों में संकट आने की संभावना हो सकती है और आपको सतर्क रहने की आवश्शक्ता हो सकती है छिपकली के दाएं पैर पर गिरने का मतलब यात्रा से लाब होने का हो सकता है यह संकेत आपको यह बता सकता है कि आपकी यात्रा या दूरस्थ स्थानों के साथियों के संबंध में सकारात्मक अनुभव और संप्रेमिता हो सकती है शकुन शास्त्र के अनुसार छिपकली की लड़ाई देखना या छिपकली के आपसी जगडे का संकेथ हो सकता है यदि आप छिपकली को लड़ते हुए देखते हैं तो यह एक संकेथ हो सकता है कि आपके परिवार में या किसी मित्र से कोई तकरार होने की संभावना है शकुन शास्त्र में बताया जाता है कि छिपकली के दाहिने कान पर गिरने का मतलब आक्समिक धन की प्राप्ती हो सकती है यदि आपको छिपकली दाहिने कान पर गिरती हुई देखते हैं तो इसे धन की प्राप्ती का एक संकेत माना जाता है वैसे तो यह बात धार्मिक और लुकाचारित्रिक मान्यताओं के अंतरगत आती है और इसका कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है धन की प्राप्ती और संबंधित विश्यों में व्यापारिक, निवेश और अन्य युक्तिया और प्रभाव बहुत सारे होते हैं जो सिर्फ एक छिपकली के गिरने के संकेट पर निर्भर नहीं होते हैं छिपकली के बाएं कान पर गिरने को लोग बढ़ती उम्र का संकेट मानते हैं यदि आप छिपकली को बाएं कान पर गिरती हुई देखते हैं तो इसे अपनी उम्र में व्रिधी का संकेट माना जाता है